हेलो दोस्तों मैं पवन मलिक आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पे आज की वीडियो में हम बात करेंगे बहुती बैतरी न्यूज के बारे में आज की हमारी वीडियो होगी जिन लोगों ने वहां पे जमीन खरीद रखी है यमना एक्सप्रेसवे के आसपास या नोड़ा इंटरनेशनल एरपोर्ट के आसपास उनी से लिटेड आज की हमारी खवर होगी क्योंकि ये खवर उनी के लिए है आप देखेंगे यमना प्राधिकरन ला रही है ऐसी स्कीम हजारों किसानों हो जाएंगे माला माल यानि कि जो वहां पे किसान है जिन लोगों उन्हें वहां पे जमीन खरीद रखी है उन्हें बहुत फायदा होने वाला है इसके बारे में बात करेंगे आज की वीडियो में आप यह देख रहे हैं यह यमना एक्सप्रेस्वें अथर्टी का मास्टर प्लान है जिसमें कुछ जगाओं पे यमना एक्सप्रेस्वें एकck Ads की बहुत सा एरिया इसमें वहां से सेटर ऐसे है जहां अभी तक अथर्टी ने जमीन और नहीं करी है वह जमीन गिसान KEVIN के नाम पर है तो अब उस जमीन को अगर 32 करती चाए वह इंडिक से happened छ्वे में तो उनको भी बहुत अच्छा इंवेस्टमेंट है और उसमें सबसे अच्छी बात है कि हम को ये अग्रिकल्चर लेंड अगर खरीदते हैं यहां पे तो इसमें हमारी रेजिस्ट्री और दाकिल खारेज यानि कि मुटेशन हमें दोनों ही सुद्दाइं मिलती है प्रॉपर पेपर तया यमना अथौर्टी के किसानों के लिए अच्छी खबर यानि कि जो वहां के किसान है किसान वही नहीं जो वहां पे रह रहे हैं खेती कर रहे हैं जिन लोगों ने जमीन खरीद रखी है उनके लिए भी अच्छी खबर है किसानों के साथ निवेस करने वाले उद्वियों के के लिए बड़ी खबर यम ना अथॉर्टी इंडस्टियल सक्टर 10 में च्हें इंडस्टियल पारक बनाने जाभी है यानि कि जो सेक्टर 10 है उसमें यमना एक्स परस वे अथौर्टी छे इंडुस्टियल पारक डवलप करने जा रही है बनाने जा रही है मैं थोड़ा चा आपको दिखा दूँ कि सेक्टर दस जो है वो आपको कहां पर देखने के लिए मिलेगा आप देखेंगे यह यमना एक्सप्रेस वे हैं बात करें हम तो आपको यह यमना एक्सप्रेस वे देखने के लिए मिलेगा अगर हम इदर ग्रेटर नोड़ा साइड से जाते हैं यह आपका यमना एक्सप्रेस वे हो गया हम ग्रेटर नोड़ा साइड से आगरा की साइड जाते हैं तो यह आप देखेंगे इसके बाद सेक्टर 21 में फिलम सिटी है यह सेक्टर 21 हो गया, यहां से हम देखते हैं, तो यह आपका सेक्टर 10 है, जिसमें सेक्टर 32 और सेक्टर 32 हो गया, यह आपका सेक्टर 39 हो गया, यह सेक्टर 28 हो गया, यह सेक्टर 10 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 हो ग जो है वो यमना एक्सप्रेस वे अथर्टी डवलप करेगी इसके लिए यमना अथर्टी तेरह सो हेक्टेर जमीन अधिकरन करेगी यानि कि किसानों की सेक्टर दस में यमना एक्सप्रेस वे अथर्टी तेरह सो हेक्टेर जमीन जो है वो अधिकरन करेगी ये 6 इंडस्टियल पारग बनाने के लिए जमीन अधीगरण करने के लिए एक सामाजिक समाधान करने के लिए 7 सदिस्यों की समीती गठित कर दी गई है यानि कि एक समीती बनाई गई है जिसमें 7 लोग हैं सामाजिक तरीके से एक कमेटी बनाई जाएगी एक कमेटी का गठन किया जाएगा और वो इस जमीन जो भी जमीन एक्वार होगी सेक्टर दसकी तेरह सो हेक्टियर के असपास इसमें किसानों से बात करेंगे उनकी जमीन जो किसानों से ली जाएगी उसके लिए एक टीम का गठन किया जाएगा व यानिकि एक अच्छा मुआपजा जो है वो किसानों को मिलेगा या जिनकी सेक्टर दस में जमीन है जो तेरह सो हेक्टेर जो जमीन है उसमें अगर किसानों की या जिन्हों खरीद रखिया, उनकी जमीन आती है, तो उनको एक अच्छा मौपजा मिलेगा, एक मोटा मौपजा मिलेगा, और अथोर्टी उनसे जमीन अपना इंडिस्ट्रियल पारक बनाने के लिए ले लेगी, यमना सिटी के सेक्टर दस में इंडिस्ट्रियल पारक विक्षित किये जाएंगे, यानि कि जो सेक्टर दस में उसमें इंडिस्ट्रियल कौन-कौन से पारक बनाए जाएंगे, इनके बारे में हम बात कर लेते हैं, जिसमें सेमी कंडेक्टर पारक होगा आपका, लेदर पारक होगा, प्लास्टिक पारक फूड बियर पारक भी होगा उसमें और हैंड लून हैंडी क्राप भी सामिल होगा यानि कि यह चाहे पारक जो है वो आपको इस सेक्टर में सेक्टर दस में देखने के लिए मिलेंगे यह सभी इंडस्टियल पारक सो एकड जमीन पर बसाए जाएंगे यानि कि यह जो छे इंडस्टियल पारक हैं यह आपको जो तेरह सो हेक्टर जमीन जो होगी उसमें से सो हेक्टर जमीन पर यह सभी पारक जो है वो बसाए जाएंगे इन इंडिस्टियल पारग बनाने के लिए आकलपुर और म्याना गाओं के किसानों की जमीन अधीकरन करी जाएगी यानि कि इसमें जो गाओं आएंगे वो दो गाओं आपको देखने के लिए मिलेगे एक आकलपुर गाओं आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा और एक म्याना गाओं जो है ये गाओं सेक्टर 10 में आपको देखने के लिए मिलेंगे जिन गाओं की जमीन अथोर्टी एक्वार करेगी सेक्टर 10 में 1300 हेक्टेर जमीन के अधीगरण फिरकिरिया सुरू होगी ADM लेंड जमीन का अधीगरण करेंगे यानि कि ADM जो होंगे वो सेक्टर 10 की जमीन है जो 1300 हेक्टेर जमीन है उसको अधीगरण करेंगे तो ये एक बहुत अच्छी खबर है जो वहां के किसाने चाहे वो किसी भी सेक्टर के किसान हो आज तो अभी जो जमीन एक्वार होगी वो सेक्टर दसकी होगी मगर आप देखेंगे आने वाले टाइम में जो भी वहां पर इंडस्टियल सेक्टर है रेजिडेंशल बच्चे होगे सेक्टर है या कॉमेर्शल सेक्टर है दीरे दीरे सभी की जमीन अथोर्टी एक्वार करेगी तो ये भी बहुत अच्छा उप्शन है आप वहां पर एग्रिकल्चर लेंड खरी सकते हैं आज कम रेट में वहां पर सेल के लिए एविलिबल है किसान सेल कर रहे हैं कुछ लोग पुछते हैं जी किसान क्यों सेल कर रहे हैं जब यह यमना एक्ष्प्रेस पे अथोर्टी जमीन को एक्वारी करेगी देखिए जरुवत के हिसाब से चीजें बेची जाती है खरीदी प्लोट है चाहे किसी भी साइज के प्लोट हो 300 मीटर 500 मीटर 1000 मीटर 2000 4000 मीटर के कोई भी साइज हो रोज खरीदे बेचे जाते इसी तरीके से जमीन भी रोज खरीदी बेची जाती है तो काफी लोगों का कुश्यन होता है जब जमीन एक्वारी होगी अथोर्टी लेगी तो तो किसानों को यही मौफजा मिलेगा तो क्यों खरीदें तो जमीन जिनके नाम पे होगी ऐसा नहीं है कि मौफजा किसानों को ही मिलेगा अगर जमीन आपके नाम पे है तो आप भी एक तरीके से किसान है और आपको ही मौफजा मिलेगा उसका यह कंफर्म है कुछ लोग कहते ह कि जमीन अगर अथोर्टी ने नहीं acquire करी तो हम क्या करेंगे देखिए ये तो बहुत अच्छी बात है अगर मैं एक तरीके से कहूं कि आपकी जमीन अगर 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 आगर आगर करेगी अगर आपकी जमीन लाल डोरे के आवादी में नहीं आती है तो जरूर आपकी जमीन acquire करेगी किसी कारण किसी तरीके से वो वो जमीन नहीं छोड़ सकती है तो आप वहाँ पे agriculture land भी खरीच सकते हैं यह भी एक अच्छा investment है अगर आपका budget कम है आप अथोर्टिक अप्लोट नहीं खरीच सकते हैं या बड़ा invest नहीं कर सकते हैं तो आप वहाँ पे 10 लाग 12 लाग 15 लाग 20 लाग 30 लाग 50 लाग तक का भी invest आप कर सकते हैं agriculture जमीन आप वहाँ पे खरीच सकते हैं अगर आप agriculture जमीन खरीदना चाहते हैं तो आप हमें इन नम्बरों पे call कर सकते हैं same नम्बर पे ग्राउंड फ्लोर एस एंजी प्लाजा अंसल गोल्फ लिंग वन ग्रेटर नौइडा यानि की नियर नौलिज पार्क टू मेट्रो स्टेशन या परीचोक और यमना एक्सप्रेस वे अथर्टी का जो दफ्तर है वो भी आपको पासी में देखने के लिए अग्रिकंचर लैंड का लेंड के पासे कि जिससे कि उनको जांकारी मिल पाई कि काफी लोगों को थोड़ा कम इसके बारे आज हमारे वीड sebri तक मिल सके आप वह वीडियो हमारा देख सके इसके लिए चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब करें चलिए सब्सक्राइब